नमस्कार दोस्तों, फाइनली हमें Indian football फेडरेशन की तरफ से एक ऐसा स्टेप देखने को मिला है भाई जिसकी Indian football को ना सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। Indian football को क्या भाई, सारे फैंस भी इस चीज़ की काफ़ी लंबे समय से डिमांड कर रहे थे और अब जाकर भाई Indian football फेडरेशन ने इस स्टेप को पूरा किया है जिसको इन्होंने कुछ साल पहले रोक दिया था। क्योंकि भाई देखो अभी रिसेंट में ना हमारी Indian football फेडरेशन की मीटिंग हुई है और वहां पर उस मीटिंग के अंदर बहुत सारे जरूरी स्टेप्स को लिया गया है और उनको अनाउंस किया गया है। और ये जितने भी जरूरी स्टेप्स हैं ना, हमारे नए कोच Manolo Marquez ने अपनी तरफ से सजेशन दिए हैं, तब जाकर A I F F ने अपनी इस मीटिंग के अंदर इन स्टेप्स को पूरा किया है। तो इसलिए इस वीडियो के अंदर ना हम इन सारे स्टेप्स के ऊपर भाई पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले भाई जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भाई सब्सक्राइब करते करो, रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप लोग करते हो तो भाई अच्छा लगता है। अब चलते हैं भाई वीडियो की तरफ। तो भाई देखो सबसे पहले और इम्पोर्टेंट स्टेप की बात करें ना तो भाई Indian football फेडरेशन ने आप एक तरीके से ऐसा समझ लो अपना इंडियन एरोज वाला प्रोजेक्ट जो उन्होंने दो तीन साल पहले बंद किया था ना भाई, उसको वापस रिवाइव कर दिया है। Indian football की अंडर ट्वेंटी की जो टीम है ना भाई, हमारी A I F F ने डिसीजन लिया है कि ये अंडर ट्वेंटी की टीम I-LEAGUE के अंदर खेलने वाली है। I-LEAGUE की टीमों के साथ काफ़ी क्वालिटी मैचेस खेलेगी, जिससे भाई इस टीम की ग्रोथ भी होगी। और उनका मेन रीज़न ये है इनको I-LEAGUE में उतारने का कि ये एक सप्लाई चेन बन रही है हमारी नेशनल टीम के लिए। क्योंकि भाई अंडर सिक्सटीन सेवनटीन तक तो फिर भी ठीक है, लेकिन उसके बाद जो मैंने एक बार पहले भी वीडियो में बात करी थी, प्लेयर्स को गेम टाइम नहीं मिलता है। ये जो अठारह साल से लेकर अंडर तेईस तक का जो ये एज गैप है ना, इसमें कहीं ना कहीं हमारे इंडियन प्लेयर्स को भैया मैं ऐसा मानता हूँ प्रॉपर गेम टाइम नहीं मिलता है। और इसी स्टेप को लेकर A I F F ने अब डिसीजन ये लिया है कि इंडिया की under twenty team I league में जाकर खेलेगी। इससे भाई देखो होगा क्या, अभी आगे आने वाले दिनों में सोलह अगस्त से हमारी इंडिया की अंडर ट्वेंटी टीम साफ टूर्नामेंट खेलने जा रही है नेपाल में। उसके बाद I-LEAGUE में इनको क्वालिटी मैचेस मिलेंगे और ये I-LEAGUE के अंदर जितने भी क्वालिटी मैचेस खेलेंगे ना भाई, इससे इनको अच्छी खासी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इनके ए एफ सी के क्वालिफायर्स आ रहे हैं जहां पर भाई ये ईरान, लाओस और मंगोलिया के सामने खेलेंगे। ईरान एक हमारे लिए भाई अच्छी खासी टक्कर होने वाली है। मंगोलिया और लाओस को तो हम हरा सकते हैं और हरा देना भी चाहिए। हमारे जो अंडर ट्वेंटी के कोच है रंजन चौधरी, वो इस अंडर ट्वेंटी की टीम को I-LEAGUE में भी लेकर जाएंगे, ए एफ सी के क्वालिफायर्स में भी इनके साथ रहेंगे और अभी जो साफ टूर्नामेंट हो रहा है वहाँ पर भी रहेंगे। क्योंकि रिसेंट में ना अभी हमारी सीनियर टीम के हेड कोच Manolo Marquez भैया अंडर ट्वेंटी की टीम से मिले हैं गोवा में जाकर, जहां पर इस टीम की प्रिपरेशन चल रही है। वहां पर इन्होंने रंजन चौधरी से बात भी करी है और मुझे ऐसा लगता है ये एक सिमिलर प्लेइंग स्टाइल लेकर जाना चाहते हैं सारे एज ग्रुप में, जो बहुत अच्छी बात है कि भाई रिसेंट में भी ऐसी न्यूज़ भी आई थी कि इंडिया जो है वो अपना खुद का एक प्लेइंग स्टाइल बनाना चाहता है और सारे एज ग्रुप में वो इस प्लेइंग स्टाइल को डालना चाहता है। तो ऐसे में अब हमारे मेन हेड कोच जब भाई अंडर ट्वेंटी की टीम से मिले हैं जाकर, उनके कोच से मिले हैं, तो उन्होंने भाई रंजन चौधरी जी से भी यही बात करी होगी कि टीम को एक इस प्लेइंग स्टाइल के साथ खिलाया जाए ताकि ये जो भाई आगे आने वाले टाइम में सीनियर नेशनल टीम के लिए एक चेन बन रहे हैं, तो नेशनल टीम में आने पर इनको उस प्लेइंग स्टाइल में कोई दिक्कत ना हो। क्योंकि भाई अगर ऐसा कर लो अंडर सिक्सटीन में लॉन्ग बॉल खेल रहे हैं, अंडर ट्वेंटी में आकर पोसेशन बेस्ड खेल रहे हैं, अंडर ट्वेंटी थ्री में काउंटर अटैकिंग खेल रहे हैं और नेशनल टीम में अलग ही गेम स्टाइल चल रहा है, तो ये चीज़ें भाई थोड़ा सा प्लेयर्स के लिए मुश्किल हो जाती है। और I S L के अंदर वो हर कोचेस के अंडर में जाके अलग अलग प्लेइंग स्टाइल खेल रहे हैं, तो ये कंफ्यूज कर देते हैं कई खिलाड़ियों को। तो अगर एक सिमिलर प्लेइंग स्टाइल लेकर चला जाए हर एज ग्रुप में तो ये अच्छी बात है। और Manolo Marquez इसी चीज़ को इम्प्लांट करना चाहते हैं इंडिया के सारे एज ग्रुप में, और इसीलिए वो इंडिया की अंडर ट्वेंटी टीम से मिले हैं जाकर। एक और A I F F ने अपनी मीटिंग के अंदर जो भाई बड़ा डिसीजन लिया है ना, वो सामने ये आ रहा है कि भाई I-LEAGUE की जो ब्रॉडकास्ट क्वालिटी है ना उसको और ज़्यादा इम्प्रूव किया जाने वाला है अगले सीजन के अंदर। क्योंकि भाई फैंस के साथ साथ काफ़ी सारे क्लब्स के जो ओनर है उनकी भी यही डिमांड थी कि भाई I-LEAGUE के जो मैचेस हैं इनकी जो ब्रॉडकास्ट क्वालिटी है उसको थोड़ा सा इम्प्रूव किया जाए, और इसके ऊपर काफ़ी मतलब लंबे टाइम से ना डिस्कशन चल रहा था। तो अब A I F F ने अपनी मीटिंग के अंदर भाई डिसाइड ये किया है कि जो I-LEAGUE की जो ब्रॉडकास्टिंग होने वाली है वो इस सीज़न से भाई एक अच्छे लेवल की ब्रॉडकास्टिंग हमें देखने को मिलेगी। उसमें डिसीजन ये लिया है कि आठ ultra high definition camera stadium के अंदर लगाए जाएंगे उस ब्रॉडकास्ट क्वालिटी के लिए। और उसमें A I F F ने अपनी तरफ से जितने भी सारे क्लब्स हैं ना I-LEAGUE के, उनको बोला है कि भाई अगर हम इम्प्रूव कर रहे हैं ना तो आपको अपना भी इंफ्रास्ट्रक्चर अब इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो ब्रॉडकास्ट क्वालिटी है इसकी डिमांड है कि स्टेडियम्स के अंदर एटलीस्ट अच्छे खासे क्वालिटी के फ्लड लाइट्स होने चाहिए, तभी इस ब्रॉडकास्ट क्वालिटी का फ़ायदा है। और A I F F ने बोला अगर हम अपनी तरफ से ये ब्रॉडकास्ट क्वालिटी आपको दे रहे हैं तो आपके जितने भी होम स्टेडियम्स हैं ना भाई वहाँ पर एक तो उसकी पिच क्वालिटी को इंटरनेशनल लेवल का किया जाए ताकि भाई ब्रॉडकास्ट का थोड़ा सा अलग ही मज़ा आए, और इसके साथ साथ फ्लड लाइट्स जितनी भी हैं स्टेडियम के अंदर वो उतनी तो होनी ही चाहिए कि एक ब्रॉडकास्ट में भाई हमें अच्छे से देखने को मिले कि हाँ ये बढ़िया मैच चल रहा है। और ये चीज़ सिर्फ एक क्लब के लिए नहीं है, ये चीज़ें भाई सारे I-LEAGUE के क्लब्स के लिए हैं। जितने भी क्लब है, जितने भी उनके होम ग्राउंड्स हैं, वहाँ पर अब उनको ये अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करना पड़ेगा। क्योंकि भाई अगर अब आप A I F F से डिमांड कर रहे हो, उन्होंने पूरी कर दी, तो अब वो भी आपसे डिमांड करेंगे, अब आपको भी करनी पड़ेगी भाई। तो ये तो थी देखो भाई हमारी A I F F की मीटिंग से जुड़ी कुछ बातें। अब चलते हैं भाई हमारे हेड कोच Manolo Marquez की तरफ, जिन्होंने संडे को भाई मीडिया के साथ अपनी पहली इंटरेक्शन करी और उसके अंदर भाई उन्होंने Indian football के ऊपर अपने जो उनके प्लान्स हैं उसको डिस्कस किया है और काफ़ी सारे क्वेश्चन थे उनका भी जवाब दिया। तो ऐसे में भाई कुछ हमारे कोच की जो इंपॉर्टेंट बातें थी उसमें भाई उन्होंने बोला क्या है, वो कह रहे हैं कि भाई मैं अब काफ़ी टाइम हो चुका है, अब हमें उन खिलाड़ियों से ऊपर आने की ज़रूरत है जो एज अ टीम प्लेयर की बजाय भाई अपनी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हैं। मतलब भाई उन्होंने सीधा सीधा एक स्टेटमेंट दे दी है सारे खिलाड़ियों के लिए कि अगर भाई आपको नेशनल टीम में आना है और इसके अंदर आपको अपनी जगह बनानी है तो आपको बजाय खुद की परफॉर्मेंस के एज अ टीम प्लेयर होकर यहाँ पर खेलना पड़ेगा। और Manolo Marquez की यही खासियत है भाई, वो यंग प्लेयर्स को ज़्यादा मौका इसीलिए देना पसंद करते हैं क्योंकि यंग प्लेयर्स के अंदर भाई एक वो भूख है, उनको अपने आप को प्रूव करना है नेशनल टीम के अंदर। तो ऐसे में भाई जो ये Manolo Marquez सिस्टम ला रहे हैं ना नेशनल टीम के अंदर कि एक सिमिलर प्लेइंग स्टाइल के साथ सारे एज ग्रुप को खिलाया जाएगा, नेशनल टीम में भी वही प्लेइंग स्टाइल रहने वाला है और काफ़ी सारे अब हमें नए खिलाड़ी भी देखने को मिलेंगे क्योंकि Manolo Marquez की खासियत है भाई वो यंग प्लेयर्स के साथ जाना पसंद करते हैं। क्योंकि भाई Manolo Marquez ने ना अपना सीधा सीधा एजेंडा सेट करके रख दिया है कि भाई हमें इंडिया को ए एफ सी एशियन के क्वालिफायर्स में अच्छी परफॉर्मेंस देनी है और हमें आने वाले A F C Asian cup दो हज़ार सत्ताईस के लिए क्वालिफाई करना है। तो उसके लिए ये जो हमारे आगे अभी फीफा की विंडोज़ है ना, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, उन्होंने बोला है कि भाई तीनों विंडोज़ में इंडिया मैचेस खेलने वाली है। सितंबर और अक्टूबर तो कंफर्म है, नवंबर के लिए भी भाई कुछ आगे आने वाले महीनों में हमें पता चल जाएगा हम किसके साथ मैचेस खेलने वाले हैं। तो उन्होंने बोला ये जो तीन विंडोज़ है ना, इसको भाई हमें अच्छे से यूटिलाइज करना है। यहाँ पर हमें छः सात मैचेस खेलने को मिलेंगे, हमें अपने प्लेइंग स्टाइल और प्लान्स को इम्प्लांट करना है टीम के अंदर, हमें प्लेयर्स को यूज़ करके देखना है कि कौन सा प्लेयर हमारे प्लेइंग स्टाइल के अंदर ज़्यादा फिट बैठ रहा है और उसके लिए ये छः सात आगे आने वाले जितने भी मैचेस हैं ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं क्योंकि मार्च के अंदर इंडिया भाई अपने ए एफ सी के क्वालिफायर्स खेलना स्टार्ट कर देगी एशियन कप के लिए और उसको हल्के में लिया नहीं जा सकता। और लास्ट में जाते जाते भाई उन्होंने एक चीज़ और बोली, उनसे जब पूछा गया कि हम नेक्स्ट Sunil Chhetri को कैसे ढूंढ सकते हैं तो उन्होंने भाई उसका सीधा सीधा जवाब दिया कि किसी एक ऐसे खिलाड़ी को ढूंढना जो नेशनल टीम के लिए इंटरनेशनल लेवल पर नब्बे गोल मार दे, ये थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, इसलिए हम इस चीज़ के अलावा एक ऐसी टीम बनाने पर ज़्यादा फोकस करेंगे जो एज अ टीम होकर खेले और जिसका डिफेंडर भी गोल मार सके, जिसका मिडफील्डर भी गोल मार सके, जिसके फॉरवर्ड्स और विंगर्स भी गोल मार सके। हमें एक ऐसी कंप्लीट टीम बनानी है। तो यहाँ से आपको पता चलता है कि जो Manolo Marquez का माइंडसेट है वो नेशनल टीम को किस तरीके से बनाना चाहते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने बोला कि भाई मैं जब नेशनल टीम छोड़ के जाऊँ ना तो मैं चाहता हूँ मेरे बाद इंडिया की टीम का जो भी नेक्स्ट हेड कोच बने वो एक इंडियन ही हो। और ये तो अब आगे भाई सितंबर और अक्टूबर की फीफा विंडो भी आ रही है, तो वहाँ पे हमें थोड़ा सा प्लेइंग स्टाइल देखने को भी मिलेगा कि Manolo Marquez किन खिलाड़ियों के साथ जा रहे हैं और किस तरीके का प्लेइंग स्टाइल यूज कर रहे हैं नेशनल टीम के अंदर। तो ऑल राइट गाइस यार, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे की वीडियोस आप लोगों के पास आती रहे। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। जय हिंद।